Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ vegetable cheela की ये शानदार रेसिपी। I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इस रेसिपी में मैंने सारी ऐसी वेजिटेबल्स का यूज़ किया है जो कि सारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, तो प्लीज़ मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो आइए अब बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। vegetable cheela बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक आलू, इसे मैंने छील लिया है। दो से तीन हरी मिर्च ली है, कुछ फ्रेश हरे मटर के दाने लिए हैं, एक प्याज लिया है, तीन गाजर ली है। आपको इन सारी सब्जियों को इस टाइम पर धो लेना है। छीलने के बाद, काटने के बाद हमें इन सब्जियों को नहीं धोना है, इस बात का ध्यान रखें। तो आइए अब हम इन सारी सब्जियों को बिल्कुल बारीक काट लेंगे। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम सूजी ली है, इसको मैंने छान लिया है और एक Eno का पैकेट लिया है। इस 250 ग्राम सूजी से तीन चीले बनकर तैयार होंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारी सब्जियों को बिल्कुल बारीक काट लिया है। अब हम इस सूजी को लेंगे और सूजी को खोलने के लिए हम दही या chach का यूज़ करेंगे। अगर आप दही लेते हैं तो आपको थोड़ा सा पानी ऐड करने की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन मैं यहाँ पर chach का यूज़ कर रही हूँ। मैंने इसके अंदर थोड़ी सी chach डाल दी है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें यहाँ पर घोल को काफ़ी गाढ़ा रखना है। अब साथ ही हम इसके अंदर डाल देंगे ये सारी कटी हुई सब्जियाँ। हमें सारी सब्जियों को एक साथ ही डाल देना है। हमें इसका गाढ़ा मिक्सचर रेडी करना होता है, हमें इसे लिक्विड बिल्कुल भी नहीं करना है। ये देखिए, मैंने इसके अंदर सारी सब्जियों को डाल दिया है। अभी इसके अंदर chach काफ़ी कम है, हम इसके अंदर थोड़ी सी chach और ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ी सी। अब हमें इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमें इसमें बहुत ही कम दही या chach की ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए, मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। अब आप देखेंगे कि हमारा मिक्सचर जो है पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। हम इसके अंदर थोड़ी सी chach और डाल देंगे। हमें इसमें टोटल मिलाकर एक से डेढ़ कप chach की ज़रूरत पड़ेगी, इससे ज़्यादा नहीं। ये देखिए, हमारा मिक्सचर इस तरह से गाढ़ा होना चाहिए, इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच lal mirch powder. आप इसके अंदर kali mirch powder भी डाल सकते हैं आधा चम्मच, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ, ये आपकी चॉइस है। ये देखिए मैंने इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे तीन बराबर पार्ट में डिवाइड करेंगे। इस 250 ग्राम सूजी से और इन सब्जियों से तीन चीले बनकर रेडी होंगे। हमें तीन बराबर पार्ट में से डिवाइड करना है। दो पार्ट जितना मैंने इस अलग प्लेट में रख दिया है और एक पार्ट जितना मैंने इस बड़े वाले बोल में रखा है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। मैंने यहाँ पर एक नॉन स्टिक पेन लिया है। मेरे पास इस तरह का थोड़ा डीप पेन है। अगर आपके पास ये नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप फ्लैट पेन भी ले सकते हैं, लेकिन जहाँ तक हो सके आप नॉन स्टिक पेन का ही यूज़ करें। अब मैंने इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और एक Eno का पैकेट से हमें तीन चीले बनाकर रेडी करना है। तीन बराबर पार्ट में डिवाइड करना है Eno के पैकेट को और उसके ऊपर इस तरह से थोड़ा सा पानी डाल देना है Eno के ऊपर, ताकि ये एक्टिव हो जाए हमारा Eno। और इसे अच्छे से मिक्स करके अब हम इस पेन के अंदर डाल देंगे। हमें इस नाश्ते के अंदर बहुत ही कम ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी। Eno डालने के बाद हमें फटाफट पेन के अंदर इस मिक्सचर को डाल देना है। आप इसे जो चाहे वो शेप दे सकते हैं। मैं यहाँ पर हार्ट शेप दूंगी हमारे चीले को। और आपको ध्यान रहे कि आपको इस चीले को बिल्कुल पतला नहीं करना है, हमें इसे थिक ही रखना है, मोटा रखना है, वरना हमारा chilla जो है वो टूट जाएगा जगह जगह से। मैं यहाँ पर हार्ट शेप दूंगी और इसे मोटा रखूंगी, थिक रखूंगी। ये देखिए, इससे बड़ा नहीं करूंगी वरना ये टूट जाएगा। आप चाहें तो इसे गोल शेप दें, ओवल शेप दें, एज your choice. इस तरह से चम्मच की हेल्प से आपको एक जैसा इसे कर लेना है, ना कहीं से मोटा होना चाहिए ना कहीं से पतला, बिल्कुल एक जैसी मोटाई होनी चाहिए पूरे की। ये देखिए मैंने इसको बहुत ही अच्छे से सेट कर लिया है। अब हम इसे ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारा चीले का जो कलर है वो ऊपर से चेंज हो गया है, थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसे इस तरह से थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे और थोड़ा सा ऑयल हम पीछे की साइड भी डालेंगे। आप देख सकते हैं हमारे चीले का कलर कितना शानदार आया है। अब हमें दूसरी साइड भी ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए सेकना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा vegetable cheela बनकर बिल्कुल रेडी है। ये कितना यम्मी लग रहा है। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसमें सारी रॉ वेजिटेबल्स का यूज़ किया है, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। अब हम जल्दी से इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये vegetable cheela खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, प्लस दिखने में भी बहुत सुंदर लगता है। अब हम सारे चीले इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेंगे। आप इसे टोमेटो केचप के साथ एंजॉय कर सकते हैं।
प्लीज़ आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.